मान लीजिए आपका मंथली इनकम दस हजार है, यहाँ पे सेट मैंने किया, तो कितना का लोन मिलेगा, home loan या personal loan? देखिए दोनों दोनों अलग कैटेगरी है क्योंकि दोनों का रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग होता है। personal loan या home loan Ke Liye Kitni Salary आपका होना चाहिए? अगर आप महीने का दस हजार रुपया कमा रहे हैं तो आपको कितना हजार या कितना लाख का लोन मिल सकता है? हजार में तो लोग loan lene ke liye जाएगा नहीं, तो लाख की ही बात करेंगे। तो मान लीजिए कि आपका इनकम दस हजार रुपया महीना है तो आपका जो लोन अमाउंट होगा वो कितना का होगा? अगर home loan लेने जाएंगे तो कितना का अप्रूव्ड करेगा और अगर personal loan लेने जाएंगे तो कितना का अप्रूव्ड करेगा। चलिए दस हजार नहीं मानते हैं कि मैं आपको मानता हूं बीस से पच्चीस हजार रुपया महीना अगर आप कमा रहे हैं तो personal loan कितना मिलेगा और home loan कितना मिलेगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि आप जब भी loan लेने जाते हैं तो ये सोच के जाते हैं कि मेरा फलाना काम है। जैसे अगर कोई personal loan लेने जाते हैं तो कोई ना कोई काम होगा, इमरजेंसी का होगा या कुछ ऐसा काम होगा जिसमें मुझे personal loan की जरूरत है और वो काम कर लेना है, ठीक है। तो वो काम हो, इसके लिए आपको पता होना चाहिए ना कि इतना लाख का पैसा, इतना का जो है लोन मुझे अप्रूव्ड हो सकता है आपके सैलरी के बिहाफ में। अब पता चले कि बीस लाख रुपए की जरूरत है और लोन मिला दस लाख रुपया, और दस लाख के चक्कर में दस लाख कहीं और से पूरा नहीं तो कोई तो काम होगा नहीं और उधर ब्याज शुरू हो जाएगा, पैसा इधर उधर हो जाएगा। तो इसीलिए पहले जान लीजिए, टेस्ट कर लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए कि आपके सैलरी के अनुसार कितना लोन मिलेगा, है ना। तो इसके लिए एक कैलकुलेटर का इस्तेमाल किया जाएगा। जनरली मान के चलते हैं कि अभी एवरेज इनकम जो है लोगों का पचास हजार रुपया महीना होता है, इधर मान लीजिए नॉर्मल काम कर रहे हैं तो ब-, कमा लेते हैं, ठीक है। तो पचास हजार कमाएंगे तो कितना का लोन मिलेगा, home loan या personal loan? देखिए दोनों दोनों अलग कैटेगरी है क्योंकि दोनों का रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग होता है। और जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा तो उसका ईएमआई घट जाएगा, तो लोन का अमाउंट बढ़ जाएगा क्योंकि ऑलरेडी आपका इनकम है। तो ये तीन चार पैरामीटर है। एक है आपका इनकम कितना है, दूसरा है कितने टाइम पीरियड के लिए लोन लेना चाहते हैं, तीसरा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा। तो इससे डिसाइड होगा कि आपका लोन अप्रूवल का अमाउंट कितना दे और कितने की आशा रखे। और अगर मान लीजिए वो क्राइटेरिया मीट नहीं करता है तो लोन के लिए फालतू में मगजमारी या टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अप्लाई मत करिएगा, सीधी सी बात है। तो ये स्क्रीन पर से हम डिसाइड कर सकते हैं कि मुझे कैसा लोन चाहिए, कितने टेनर का चाहिए और कैसे कैसे। लेकिन स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ, हमेशा याद रखिएगा, लोन देने वाली संस्था चाहे बैंक हो चाहे कोई एनबीएफसी हो, है ना, वो जब लोन देती है तो ये पूरा देख लेती है टेस्ट करके कि उस लोन का ईएमआई ये बंदा लेने वाला चुका पाएगा या नहीं चुका पाएगा। तो उसके लिए मांगता है प्रूफ, जिसमें देना पड़ता है कि आपका आईटीआर, तो आईटीआर तो हमेशा भर के अपडेट करके रखा ही करिए, है ना। और home loan में आईटीआर के साथ साथ जमीन का पेपर भी मांगता है, टू टाइट एकदम अप टू डेट होना चाहिए, है ना। तो चलिए एक चीज हमेशा याद रखिएगा कि आपको जो है जो भी कंपनी लोन देगा वो आपको देख लेगा कि आप कितने पानी में है, मतलब कि आपका इनकम सोर्स और इनकम जो है मंथली कितना आ रहा है। और जो मंथली इनकम आ रहा होगा, ध्यान से सुनिएगा, जो मंथली इनकम आ रहा होगा उसका 50% जो होगा अमाउंट, उतने तक का मैक्सिमम ईएमआई भरे, इतना ही लोन आपको कंपनी देगा। जैसे कि अगर आपका इनकम पचास हजार रुपया महीना है तो उसका 50% हुआ पच्चीस हजार रुपया महीना, तो जो बैंक है ना उतना ही लोन देगा जिसका ईएमआई जो है वो पच्चीस हजार से क्रॉस नहीं करे, क्योंकि ये माना जाता है बैंकिंग या फाइनेंस की दुनिया में जो इनकम कर रहे हैं उसका 50% आपको खर्चा हो ही जाना है, 50% ही बच पाएगा और वो बचेगा वही पैसा तो आप ईएमआई में दे सकते हैं ना, है ना। नहीं तो पेट में पता चले खाना खाने के लिए जो है पैसा ईएमआई में चला जाएगा तो घर का खर्चा कैसे चलाइएगा। कोई ऐसा तो नहीं ना है कि बीस हजार कमा रहा है और बीस हजार का बीस हजार किस्त भर देगा। वो रोटी कपड़ा मकान जो चलाने के लिए, जीवन यापन करने के लिए कहाँ से करेगा, इसीलिए ऐसा होता है। तो ज़्यादा देर नहीं करते हैं, स्क्रीन पे चलते हैं, देखते हैं और समझते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे आपको सारे चीज़ मिलेगा जहाँ पे आपका मंथली इनकम फीड करना है, कितने साल का, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट है, और फिर डिसाइड करेंगे कि हमें लोन कितना मिलेगा। तो यहाँ पे सब कुछ जो है मैं करता हूँ और ये रिफ्रेश करता हूँ और फिर से मैं देखता हूँ। मान लीजिए आपका मंथली इनकम दस हज़ार है, यहाँ पे सेट मैंने किया, जैसे ही दस हज़ार किया और टेनर यहाँ पे बीस साल में कर देता हूँ, ठीक है, मतलब लोन का अमाउंट जो होगा वो बीस साल के लिए होगा। दस हज़ार महीने कमा रहे हैं, बीस साल का लेते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.7 है, चूंकि home loan की बात चल रही है, तो आपको यहाँ पे साढ़े चार लाख रुपये तक का लोन मिलेगा। यहीं पे अगर दस हज़ार के बदले बीस हज़ार का मंथली कमा रहे हैं तो आपका जो लोन अमाउंट अप्रूव्ड होगा वो नौ से साढ़े नौ लाख रुपये तक का होगा। यहीं पे अब अगर मान लीजिए तीस हज़ार रुपये मंथली कमा रहे हैं तो पंद्रह लाख, मतलब हर दस हज़ार पे आपको पाँच लाख रुपये का हो सकता है, इसी अनुसार से कर लीजिए। लेकिन जैसे ही आप टेनर चेंज करेंगे, यहाँ पे देखिए दस साल करते हैं, घट गया अमाउंट और ईएमआई फिक्स रहा और रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स है। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाते हैं, जैसे ग्यारह परसेंट, अमाउंट घट गया, टेनर फिक्स रहा, तो मान लीजिए यहाँ पे नौ परसेंट रखते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट और कमा रहे हैं महीने का पचास हजार, ठीक है, दस साल का लेंगे तो सत्रह लाख रुपया मिलेगा। अगर सत्रह लाख में आपका काम चलेगा तो लोन के लिए अप्लाई करिए और नहीं तो मत करिए। अगर यहाँ पे बीस साल कर देते हैं तो अमाउंट बढ़ जाएगा। देखिए पच्चीस लाख हो गया, मतलब पचास हजार का महीना कमा रहे हैं, बीस साल के लिए home loan लेना चाहते हैं, नौ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर होगा तो आपको पच्चीस लाख मिल जाएगा। मैंने आपको एक बात बताया था कि जितना रुपया आपका मंथली इनकम होगा उसका fifty percent maximum E M I होना चाहिए। देखिए पचास हजार का पच्चीस हजार होता है, बाईस हजार पाँच सौ है, मतलब मैक्सिमम है पचास हजार का पच्चीस हजार, लेकिन बाईस हजार पाँच सौ। यहीं पे अगर मैं एक लाख कर देता हूँ, जैसे ही एक लाख करूँगा तो देखिए एक लाख का मान लीजिए मंथली कमाते हैं तो fifty percent E M I maximum देंगे, पचास हजार होगा और लोन अमाउंट पचपन लाख का हो जाएगा। बीस साल का टेनर, रेट ऑफ इंटरेस्ट यही होगा। लेकिन एक बात बताइए, अगर आपका इनकम सपोज that पच्चीस हजार का महीना है, ठीक, आप जो है personal loan लेने के लिए गए, टेनर हो जाएगा दस साल, यहाँ पे टेनर को दस साल करते हैं, ठीक ठीक, दस साल किए और रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे पंद्रह परसेंट कर देते हैं। तो देखिए पच्चीस हजार का महीना कमा रहे हैं, दस साल टाइम पीरियड है, पंद्रह परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपका जो यहाँ पे अमाउंट मैक्सिमम छः से साढ़े छः लाख, इससे ज़्यादा नहीं देगा personal loan, क्योंकि पच्चीस हजार का जो फिफ्टी परसेंट साढ़े बारह हजार होता है और इसका ई एम आई दस हजार यहाँ पे हो चुका है। तो इसीलिए मैं राउंड फिगर रखता हूँ कि यहाँ पे दो दस हजार पाँच सौ, दस हजार है, बारह हजार पाँच सौ मैक्सिमम हो सकता है, तो यहाँ पे छः लाख है, साढ़े छः लाख, सात लाख तक दे सकता है, इससे ज़्यादा नहीं देगा। अब एक चीज़ मैं आपको कहता हूँ, मैंने आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे कहा कि एक लाख का महीना आप कमा रहे हैं तो fifty percent E M I पचास हज़ार ही होगा, इससे ज़्यादा तो क्रॉस नहीं करेगा। इसका प्रूफ दिखाते हैं। अगर यहाँ पे कोई और लोन लिए हुए कहीं और चल रहा है जिसमें पाँच हज़ार का महीना किस्ती भर रहे हैं आप, तो जैसे ही पाँच हज़ार यहाँ पे डालेंगे कैलकुलेटर में, ऐसे ही अब रेस्ट अमाउंट पैंतालीस हज़ार हुआ, क्योंकि ओवरऑल कमाई जो हो रहा है उसका फिफ्टी परसेंट ही खर्च करना है लोन के किस्त में। तो यहाँ पे देखिए आप इससे ज़्यादा तो पे ही नहीं कर पाइएगा। और जब ये फिक्स हो गया ई एम आई, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट के कारण और टेनर के कारण ये अमाउंट भी घट गया। अब यहीं पे टेनर बीस साल करते हैं तो बीस साल, तो यहाँ पे देखिए अमाउंट बढ़ गया। तो इस अनुसार से, इस कैलकुलेटर के अनुसार से मान लीजिए तीस हजार की इनकम है, तीस हजार का इनकम है, और यहाँ पे यहाँ पे जीरो कर देते हैं, तीस हज़ार का इनकम है, ठीक, और पंद्रह परसेंट है तो आपको जो है ये दस लाख रुपया तो दे देगा। तेरह हज़ार यहाँ पर मान लीजिए ई एम आई बन गया, बीस साल के लिए हो गया। तो अब यहाँ पे आपको एक चीज़ सोचना पड़ेगा कि जो personal loan लेता है उसका टेनर बहुत कम होता है और कम ही रखना है, ठीक। रेट ऑफ इंटरेस्ट के कारण जो है यहाँ पे फ्लक्चुएट होता है। personal loan जब भी लेने जाइए तो यहाँ पे गौर करिए कि आपका अमाउंट जो है ये, ये अमाउंट रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ भी सकता है। आजकल लोग इन, मतलब इंस्टेंट loan लेने चल देते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है भाई। तो मेरे दोस्त यहाँ पे आपको सोचना है, यहाँ पे अमाउंट के अनुसार से डिसाइड कर सकते हैं। मैंने आपको ओवरऑल बोला ताकि उसके मल्टीप्लाई आप कर सकते हैं। दस हज़ार मान लीजिए किसी का दस हज़ार का महीना है तो इसी अनुसार से अगर personal loan लेने चाहते हैं तो ढाई लाख रुपया मिलेगा। दस हज़ार में अगर ढाई लाख होगा तो बीस हज़ार में पाँच लाख होगा, सिंपल। बीस हज़ार में पाँच लाख होगा तो ढाई लाख के अनुसार से तीस हज़ार में जो है साढ़े आठ लाख के इधर से ऐसा ही करते चाहिए। ढाई लाख को उसको जो है हर दस हज़ार से मल्टीप्लाई जो है यूनिट से गुना करते चलिए, आपका यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। तो अब खेल समझे ना, अब आपको एक रफ आइडिया लगा ना कि आपको कितना का loan मिलेगा। देखिए ये वीडियो बड़े काम का है, उन सभी लोगों के लिए जरूरी है ये समझना जिनको loan की बहुत ज़रूरत है, और बहुत ऐसे लोग मिलते हैं जो बीच मझधार में फंस जाते हैं।